सो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में Tata power share के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है यहाँ पे टू हंड्रेड वन रुपये पॉइंट फोर्टी पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है one point forty six percent तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के प्रीवियस रिटर्न्स की बात करते हैं तो यहाँ पे वन मंथ में जैसे कि हम देख सकते हैं इधर की साइड शेयर ने वन मंथ में five point eighty six percent तक के हमें यहाँ पे रिटर्न्स दिए हैं। साथ ही अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑल टाइम में जो शेयर है उसमें हमें यहाँ पे one thousand eight hundred seventy four point fifty one percent तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। साथ ही आगे हम इस शेयर के यहाँ पे प्रीवियस रिटर्न्स के बारे में देखेंगे कि इस शेयर में आगे हमें कैसे रिटर्न्स देखने को मिले हैं। तो यहाँ पे फाइव ईयर से लेकर टू ईयर तक जो शेयर है उसने हमें यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। वन ईयर से थ्री मंथ्स तक जो शेयर है उसमें हमें यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं और साथ ही वन मंथ से लेकर वन वीक तक जो शेयर है उसने हमें यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। यानी कि लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से जो शेयर है उसने यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव रिटर्न्स दोनों ही दिए हैं। आगे हम इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो शेयर है वो तो लगभग अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास पहुँच गया है और हम कह सकते हैं अगले मंथ तक जो शेयर है वो अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट करते हुए अगले मंथ तक का जो टारगेट है यहाँ पे वो टू हंड्रेड टेन रुपये के अराउंड यहाँ पे रहने वाला है। तो अगर आपके पास ये शेयर है और आप इस शेयर को यहाँ पे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से अपने ओन रिस्क में होल्ड करके रखना चाहते हैं तो आप इस शेयर को यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं, जिससे आपको इस शेयर के लॉन्ग टर्म में भी बढ़िया रिटर्न्स मिलेंगे।